गीता जी के अठारवे अध्याई के बासटवे श्लोक में गीता बोलने वाला भगवान अर्जुन को पूर्ण मोक्ष प्राप्ती के लिए अपने से किस अन्य भगवान की शरण में जाने को कह रहा है वह परमेश्वर कौन है श्रमल भगवद गीता को लेकर एक बड़ा रहस्य पूर्ण प्रशन है और यह श्लोक अपने आप में बहुत महत्तुपूर्ण है गीता का तमेव शर्णम गच्छ सरव भावे इन भार्द तत्प्रसादाद प्राम शांति मिस्थानम प्राप्ससी शाश्वतम जिस अठारवेध है के 62 श्लोक की चर्चा अपने की उचर्चा इसी श्लोक को लेकर तम उस प्रमात्मा की शर्ण में तुझा वहाँ से तुझे परम शांति और मोक्ष मिलेगा उसकी क्रपा से वस्तुता कोई और परमात्मा नहीं है हमने पूरों में भी एक प्रशन की उत्तर में कहा कि कृष्णस्तु भगवान से कृष्ण अपने आप में पूर्ण परमात्मा है पूर्ण ब्रह्म है प्रभुजी यहां चलते चलते एक आखरी सवाल और आपसे जाना चाहेंगे ओ मैं तुम्हारे हिर्दय में विराजमान हूँ कहा बटकता है कहा देखेगा भगवान सब जुबे व्यापते हैं अंदर भी है बाहर भी है उपर भी है नीशे भी है अगल में भी है बगल में भी है तो बगान कहते हैं कि बख्टी जो एपने हिरदय में ही सुख और दुख का अनभाम करता है और हिरदय देश मेंबगान इराजमान है तो कहा है कि उस परम इश्वर की अर्थाद उस मेरी क्रस्ण की या मेरी आराधना तो हिरदय में बैठ के करो प्राफ्ति के द्वारा ओ एड़दय से हम तुम्हे भगवान प्रमात्मा रूप में हमेशा सिक्र से हमको मनो वांचित ग्यान देते रहते हैं अगर मैं अपने हिरदय की आवाज सुनता रहूं हर रखती जीव मात्र का धर्मा है एपने हिरदय की आवाज सुनेगा और जब रूप मन से भगवान का प्रमेश्वर को पहचान जाएं उसकी आराध्ना करें तो भी हमें मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है बहुत बहुत धन्यवाद प्रभुजी इस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्रभुजी इस तमाम जानकारी के लिए उसको पढ़िये और गीता के सुन्दर भाव को समझ सकें हरे किश्णा गीता जी के अध्याय ठारा केशलोग बासत में गीता का उदेश करने वाला भगवान अर्जुन को मोक्ष प्राप्ति के लिए किस अन्य भगवान की शरण में जाने को कह रहे हैं यह एक बहुत उड़ा ब्रहमें, अपने से अन्य किसी भगवान की, शरण में जाने के लिए क्लिए नी करें यह भगवान का कहने का श्टाइल है, जैसे अभीनियता की बार कहते हैं न, अपुन को नहीं जानता है? अपुन का नाम नहीं सुने ला आफ तू? बस वाई भगवान कहते हैं प्रवान की उपास न करो प्रवान कौन है वो कुद ही है तो ये थे आचारे धर्मेंद्र जी महराच के विचार अब आपको सुनाते हैं तत्वदर्शी जगतगुरू संद रांपाल जी महराच के विचार डंडवतम गोबिंद गुरू बंदू अविजन सोए पहले बहे परणाम तिन नमोज आगे वोए एक स्री करशन भगत से किसी ने परशन किया कि स्री मद्भगत गीता जी अध्याय नमबर 18 के सलोक नमबर 62 में गीता ग्यान दाता अपने से अन्य किस परवेस्वर की सरन में जाने को कह रहा है वो क्या उतर देता है कि स्री करशन अपने ही विशे में कह रहा है अपने ही सरन माने को कह रहा है वो ताविजन का कोई ग्यान है अब स्री मद्भगत गीता अध्याय नमर दो के सलोक नमर साथ में अर्दुन कह रहा है कि मैं आपकी सरन हूँ और आपका सेस हूँ आप मुझे यथार्थ ग्यान बताइए अब मेरी बुधी काम नहीं कर रही है तो स्री करसन की सरन में अर्दुन तो पहले ही था अब ये कहें कि मेरी सरन में आजा अपनी सरन के लिए करें नहीं कि तीन परमात्मा सरपुरस अक्सरपुरस परमाक्सरपुरस पुन्यात्मों गीता जी अध्याय नमर आठ के सलोक नमर एक में अर्दुन ने पूछा कि प्रभू आपने जो गीता जी अज्धाय नमबर साथ के स्लोक नमबर उनतीस में कहा कि जिन्होंने तत्वा दर्शी संत मिल गया उन्होंने सारे जात्म ग्यान को समझा और सभी कर्मों से प्रिचित हुआ और वो तत्वर्म से प्रिचित हुआ फिर वो जरा और मरन से मुक्ती के लिए ही छुटकारे के लिए ही वो साधना यतन करता है प्रियतन करता है वो इस संसार की किसी वस्तो की डिमाड नहीं करता है वो तत्वर्म को जान लेता है तो यहां गीता जी देह नमबर आठ के सलोक नमबर एक में अरजुन ने पूछा किम तत्वरम वो तत्वरम क्या है जिसके जानकर फिर कुछ किसी वस्तू की डिमाड नहीं करता जरा और मन से मोक्स प्राप्ति ही चाता है तो वो किम तत्वरम अब गीता ग्यान दाता आठ में जाय के तीसरे सलोक में उतर देता है कि वो प्रम अक्सरब्रम है वो प्रम अक्सरब्रम है वो गीता ग्यान दाता से अलग है अब एक सरपुर्ष एक अक्सरपुर्ष एक प्रम अक्सरपुर्ष ये तीन परभू है शरपुर्ष तो ये काल है अब यहां गीता अध्याय नम क्या बताया है कि उस तत्व दर्सी संत की पैचान बताई है जिसके विशे में गीता जी देह नमर चायर के स्लोक नमर चौटीस में वरनन है यह सपष्ट किया है कि ऊपर को जड़ वाला नीचे को तीनों गुंड रुपी साखा वाला यह उल्टा लटका हुआ संसा रुपी वरक्स है और जो संत इसके सभी भी भाग बता देगा पत्ते कौन है जड़ कौन है तना कौन है और डार कौन है साखाए कौन है पते क्या है से वेद विद वो वेद के तात पर ये को जानने वाला है अरतात वो तत्व दरसी संत है परमेशवर स्वहम आते हैं सत्वगान को बताने के लिए आज से लगवट छस्व वरस पहरे वो परमेशवर पुरुण ब्रम परम अक्सर ब्रम कवीर देव जुलाहा कवीर रूप में परगठ हुए थे सैसरी राय थे कमल के फूल पर इसी सु रूप धारन किया था सन 1398 में और आकर के एक निरो नीमा नामक जुलाहे नी संतान दमपती उनको वहां से ले गए थे और धीरे धीरे लिला में बड़े होते रहे पांत वरस की आयू से ही इस ग्यान का परतार परहर्म कर दिया था तो परमेश्वर ने कहा था अक्सर पुरस एक पेड़ा नरजनवा की डार और तिन्नों देवा साखा है ये पात रूप संसा श्री मद भगवत गीता अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर एक से चार और सलोक सोला और सत्रा में जो विशेज विवर्ण दिया है उसको समझने के लिए इस संसार रुपी वर्क्स को आप देखिएगा चेतर आसानी से समझ माईगा फिर ये संसार रुपी उटा लटका हुआ वर्क्स समझो परमेश्वर ने समय मता है कि अक सरपुर्ष एक पेड़ है और सरपुर्ष इसके डार समझो ये काल समझो काल ब्रहम समझो इसको कुछ भी कहो ये इसके इसी के प्रयावाची नाम है सरपुर्ष इसको ब्रहम शरपुर्ष भी कहते हैं सरपुर्ष ये तो डार समझो इस संसार रुपी वर्क्स ली और तिन्नों देवा रजगुन ब्रमाजी सत्गुन विश्णुजी तंगुन शिवजी ये तो साखाए हैं और हम या पात रूप संसार अब इस आश्या को समझने के लिए अब ये गुप्त कौन है ये जड कौन है ये परमकसर ब्रहम है परमकसर पुरुस कहो परमकसर ब्रहम कहो या पूर्ण ब्रहम या परमेश्वर कहो परमकसर ब्रहम कहो ये गीता जी धार नमर 15 के स्लोक नमर 16 और 17 में ये कंसेट बिलकुल कलियर है, तीन भगवान है, एक तो परमक्सर ब्रहम यानि परमक्सर पुरुष को हो, परमक्सर ब्रहम को हो, ये तो जड़ है पूरे संसार रुपी वरक्स की, यहीं से सब को उत्पती होती है और यहीं से सब को आहर मिलता है, सब का भार्ण पूशन ये करता है, पर इतना जो जब बाहर देखता है, उसको अक्सर फुरुष पर ब्रहम भी कहते हैं, जो गीता बोल रहा है, और तीनु देवा रजगुन भरमा स, विशुन तमक्वन शिवजी, ये साखा है, और हम पात रूप संसार, अब रजगुन भरमा ह कलिर होना चाहिए तब जा करके हमारे ये अर्दे में समावगा ये ग्यान तत्व ग्यान क्योंकि आज तक हमने लोकवेद सुना है दंतकथा सुनी है गीता जी का अनुवाद भी हमने गल्द पढ़ा है ये देखिएगा मारकंडे पुराण सचीतर मोटा टाइब केवल हिंदी गीता प्रैस गुरुपुर से परकासित है और इसके ये परकासिक मुदर गीता प्रैस गुरुपुर इसके एक सो तेईस प्रिष्ट पर आप देखिएगा 122-123 प्रिष्ट पर संग्सिप्थ मारकंडे पुराण ये है करोक्ष्टू की ने कहा बगवन ये सारे यही बता रहे है इस तरह श्वंभु प्रमात्मा की तीन अवस्थाएं होती है रजोगुन परदान बर्मा, तमोगुन परदान रूदर और सतोगुन परदान विश्वपालक विश्णुजी है ये ही तीन देवता हैं और ये ही तीन गुण है, सप्रश्ट हो गया ये ही तीन देवता हैं और ये ही तीन गुण है रत गुण को हो, सत गुण को हो, ये तीननो देवता को हो, ये तीननो गुण को और देखिएगा श्री मद्देवी भागवतं सभास्टीकं सेमात्यम खेमरा श्रीकर्शन दास परकाशन बंबई चार इसके हम तीसरे भाग पर आते हैं, तीसरे सकंदम, यह देखिएगा इसके ग्यारा परिष्ट पाईएगा, यह देखिएगा अध्याय पांच, तीसरे सकंदम, इसका आठमा सलोग हे मात है, संकर भगवान बोलें सिव जी, हे मात है, यदि हमारे उपर सदा आप दया युक्त हो, तो हम को तमोगुण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगुण और हरी सतोगुण युक्त क्यों किये, फिर देखिएगा, अब हम संस्कर्थ पढ़ेंगे, यह सातमा समाप्त वा आठमा सलोग, यदि द्या दर्मना नस्दा पी के, कथम एहम वहीत है, संकर भगवान किये हैं, किस परकार मैं बना दिया, तमोगुण कमल से उत्पन होने वाले बिर्मा को आपने रजोगुण संभव को रजोगुण उत्पन कर दिया, सुभी तक कि मूद सतोगुण हरी, और किस परकार आपने विश्ण जी को सतोगुण उडा दिया, इती सिधम रजगुण बिर्मा, सत्गुण विश्णू, तमगुण जी और मारकन ने पुराण में आपने कलियर सुन लिया, यही तीन देवता है, आप स्विम पड़ा, और यही तीन गुण है, रजगुण बिर्मा, सत्गुण विश्णू, तमगुण शिव जी अब सिरी मद भगुद गीता जी अध्धाय नमबर 15 के, स्लोक नमबर 1 से लेक जी अध्यार को समझना अतियासान हो जागा, यह देखेगा, शिरी मद देवी भागुद, जैद्याल गुण का इसके अन्वादक हैं, गीता प्रस गोरुखपुर से परकासित हैं, अध्याय नमबर 15 के, स्लोक नमबर 1 में, आदी पुरुष परमेश्वर मूल वाले, प्रणानी, यह तमवेद से वेद वित, उपर को जड़ वाला, अध्या साखम, नीचे को साखा वाला, यह संशारुपी, यह अविनासी पीपल का वरक्स है, और छंदासी यस्या प्रणानी, इसके पत्ते, जैसे उपर को जड़, साखा और पत्ते आदी जो छंद हैं, हैं, विभाग हैं, यह तमवेद, जो इसको जानता है, सेवेद वित, वो तत्तवदर्सी संथ है, अधी पुरुष परमेश्वर मोल वाले, अध्या साखम, इन्होंने यह गल्द किया है, बर मारूप साखा, मुख्या साखा वाले, यह गल्द किया है, यह अध्या माने अध्या माने नीचे, अध्या माने नीचे, तो यहां भी अध्या माने अध्या साखम, परत्व मंत्र में, अध्या माने नीचे को साखा वाला, आधी पुरुष परमेश्वर मोल वाले, अध्या माने नीचे को साखा वाला, यह संसार रुपी पीपल के वरक्स को अविनासी जड़तें लेकर पत्तों तक बता देगा, से वेद विद, वह है, वेद के इतात्परिय को जानने वाला है, वो तत्व दर्शी संत है, अब यहां दूसरे हम कहा है, उस अंसार वरक्स की तीनों गुन रूप, रज गुन बर्मा, सद गुन विशन, तम गुन शिव जी, रूप फैली हुई है, शर्वतर नहीं, यह गल्द लिखा है, उर्धोवा ने उपर फैली हुई है, मुनस लोक में, कर्मो अनुसार बांधने वाली है, तीनों बर्मा, विशनों महिस, कर्मा नुसार सब को यहां, बांधे रहते हैं, अपने कर्मा नुसार उनको यह सब देते रहत नीचे और उपर व्याप्त है, नीचे और उपर सभी लोकों में नहीं, उपर सुर्ग लोक में, नीचे पाताल में और पर तीन लोकों में ये व्याप्त है, अब तीसरे हम क्या कहा है, कि इस संसार वरक्स का सुरूप जैसा कहा है, वैसा यहां विचारकाल में नहीं है, नहीं पाया जाता, यहां विचार कालवाने कि तेरे मेरे इस गीता जी के डिस्कसन में मैं नहीं बता पाऊंगा यहां नहीं मैं नहीं बता सकता है संसारुपी वरक्स के सभी विभागों को नहीं बता सकता इसलिए गीता जी देह नुमर चार के स्लोक नुमर चौंतीस में कहा कि उतत्वदर्सी संथ बताएगा ने इसका आधी है और ने इसका आन्त है और ने इसकी अच्छी परकारस्थिति है इसलिए इस सो विरुड मूलं अती दर्ड मूल वाले ये गल्त लिखा रहा है यानि मूल यानि पूर्न प्रमातमा और उसका लोग तो अविनासी लोग है वो कभी नष्ट नहीं होता इसलिए अती दर्ड मूल वाले इस संसार रुपी पीपल के वर्क्स को असंख संस्त्रे इन्हों ने विराग रूप संस्तर द्वारा काट कर नहीं अब चौथा शलोग है पंदर में जाएगा उसके पस्टाथ उस प्रम पदरू परमेश्वर को भली बाती खोजना चाहिए जिसमें गए हुए पुरुष फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परमेश्वर से इस पुरातन संसार वरस की परवर्ती विस्तार को प्राफ्ट हुई है और उसी आजी पुरुष नारान के मैं सरन हूं इस परकार दर निस्ज़े करके उस परमेश्वर का मनन और निदी धासन करना चाहिए अपने अत्माओं ये सबस्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता को भी पूरुण ग्यान नहीं है इसने सबस्ट करके छोड़ दिया कि उपर को जड़वाला नीचे को तीनों गुन रुपी साखा वाला और गीता जे देह नमर 4 के सलोक नमर 34 में बताया कि उस तत्व ग्यान को तत्व दर्सी संत बताएगा गीता ग्यान दाता उस ग्यान को नहीं जानता तो उसके लिए प्रमात्मा खुज आये थे आज से स्थ सो वर्स पहले प्रमेश्वर ने स्वम बता था अक्सर पुर से एक पेड़ है नरंदनवा की डार और तीनों देवा साखा है ये पात रूप संसाथ अब इसमें ये भी सफ़ष्ट किया है गीता ग्यान दाता कहता है कि तत्व दर्सी संत मिलने के पस्चाथ इस उलजी हुई गुथी को समझ कर उसके पस्चाथ प्रमेश्वर के उस प्रमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर कभी संसार मानी आते है उनका जनम मर्तू कभी नहीं होता वो है वास्ता में परमगती जो गीता ग्यान दाता से कोई और फरमेश्वर है और वो संत बताएगा तो पुन्यातमों यहां गीता ग्यान दाता इसलिए गीता जे दह नमर साथ के सलोक नमर अठारा में अपनी गती को अनुतमाम अती गट यह कहता है कती वर्थ है क्योंकि जनम मर्तू कहता मेरी भी रहेगी और सादक की भी रहेगी बरम लोक में पहुंच जाएगा मेरे ओव नाम के जाबते हैं और बरम लोक में गए हुए विप्रानी फिर वापस जनम मर्तू बाते हैं इसलिए गीता ग्यान दाता बरम श्री कर में काया कि उसके पस्ता तुस प्रम्पद प्रमेश्वर की खोज करनी चाहिए जहाने के बाद फिर लौड कर सादक कभी सर वापस नहीं आते है उनकी जनमर्टु नहीं होती है पूरुन बोक्स प्राप्त होता है और कहता है पूरुन रूप से सक्षी सर्दा से उसी की साधन करो गीता गान दाता कहता है अब गीता जी अध्धाइ नंबर पंज्ड़ा के सलोक नूप 16 और 17 इन तीन्नों पुरुस यानि पर्वह की जानकारी है सरपरुस अक्सरपरुस और अर्दुन ने पूछा क्यूंट निय्का पहा है, लग चीन अप्रपुर्म गृत है। अब सरपुरुष तो ये खुद है, अक्सरपुरुष ये समझो, तना, और तने का आगे मोटी डार निकलती है, वो सरपुरुष, आगे तीननों देवा, साखा, रजगुन परमा, सद्गुन विश्ण, तमगुन शिवजी, और मूल भगवान जो है, वो प्रम अक्सरबरम है जिस से सबका धार्न पोशन होता है, गीता जिद्धाय नमबर 15 के स्लोक नमर 16 और 17 में तीन पुर्शों की तीन पर्भुवों की जानकारिय है, ये देखिएगा, अजिद्धाय नमबर 15 और स्लोक नमर यहाँ, सोला देखिए, शिरीमत भगुत गीता, दिवव, इमव, पु इस लोक में परच्वी वारे लोक बोले जाते हैं, जो साथ संग बर्मंड इसके अक्सर पुर्श के और 21 बर्मंड सर पुर्श के, इससे पहले थोड़ा चीतर दिखाते हैं आपको, अब देखिएगा, ये एक बर्मंड का लगू चीतर है, इसमें क्या सब्स्ता है, देखि के साथ पाताल आदी, ये साथ लोक हैं, और ये पर्थवी लोक हैं, ये बर्शिव जी का लोक, ये बर्मंड जी का लोक, ये विश्वन जी का अपनी राजदानिया हैं, ये स्वर्ग लोक और नरक लोक, ये धर्मराय का लोक है, ये एक मान सरूर है यहां पर, और ये है वो ब्रहम लोग, ये इतना ब्रहम लोग है, अब जैसे जो ब्रहम आविश्व मेश्व की पूजा करते हैं, इस कोमन सुरग में जाते हैं, इस सुरग लोग में आ जाते हैं, और ये तो बहुत सिगर ही इनका पतन हो जाता है, जो ब्रहम की साधना सरपुर्स की करते हैं, वो यहा तीन नकली स्थान बना रखें महांदर काद्वी नकली सत लोग नकली अलग लोग नकली अगम लोग और नकली अनामी लोग ये सारा ब्रहम लोग कहलाता है इतना ये देखिए और ये स्विम इसने तीन गुप स्थान बना रखें एक स्थान पर ये स्वयम दर्माजी का रूप धान करके रहता है और दुर्गा इसकी पत्नी है उसको ये शावत्री रूप में रखता है ये रजोगुण पर धान अक्षेतर है ये एक सतोगुण पर धान अक्षेतर है जिसमें यस्वम विश्ण रूप धान करके रहता है और दुर्गा को लक्समी रूप धान कराके यहां रहता है जब तक यह इसमें रहते हैं उनके दोनों के स्रिश्टी करम से जो पूतर उत्पन होता, उसका नाम विश्ण रख देते हैं वो अटोमेटिकली सतोगुन हो जाता है और जब यह बर्मा के रूप में रहता है रजगुन परधानक सेत्र में तो इन दोनों के स्योग से जो पूतर उत्पन होता है उसको इसी सुरूप का उत्पन हो जाता है उसको बिर्म आटोमेटिकली रजगुन युक्त हो जाता है और यही काल ये सरपुरुस मतीशरी तमोगुन परधानक शेतर में रहता है दुर्गा को पारवती रूप में रखता है स्वम ये इस बेशवू साम रहता है इन दोनों के संयोग से जो पूतर उत्पन होता है वो अटोमेटिकली सभाविक तमोगुन हो जाता है और उसका नाम ये सीव रख देते हैं सतोगुन से उत्पन पूतर को विशुन नाम रख देते हैं और एक हस्य तर्मजवपन होता उसको बर्मान आम रख देते हैं वो रज़ोपन युक्त हो जाए तो ये एक बर्मान्ड है ऐसा ऐसा एक बर्मान्ड है ऐसे ऐसे 21 बर्मान्ड का स्वामी ये काल है सरपुरुष ये देखिए ये काल के 21 बर्मांड ये सरपुरुष भी कहते इसको अब जो आपने एक बर्मांड ये देखा था पूरा ये समझो अब ये एक गैंद सी होगी गैंद तो इस इसने पांथ बर्मांडों का एक ग्रूप बना रखे ऐसे ऐसे चार महा बर्मांड बना रखे इसमें 20 बर्मांडों को रोका हुआ है और ये 21 मांड इसने अलग से अपनी एक राजधानी बना रखे इस परकार ये 21 बर्मांड का स्वामी है और बर्मा विश्णु महिस जी तो केवल इन तीन लोगों में इस पाताल लोग पर इस परत्वी लोग पर और इस स्वामी है रजगुन विभाग के बर्मा जी सत्गुन विभाग के विश्णु जी और तमगुन विभाग के शिव जी ये केवल एक बर्मांड में इन तीन लोगों पर एक एक विभाग के अधिपती हैं बस और ऐसे ऐसे 21 बर्मांट है इस काल के अब बर्मा विश्णों मैश की सतीथी से आप परिचित हो जाओगे और ये है अब ये असंग बर्मांट का मालिक ये पूरी सतीथी आप इससे समझेंगे तीनों भगवानों की ये देखिएगा सरप्रुष, अक्सरप्रुष और पर्म अक्सरप्रुष ये 21 बर्मांट हैं जो अभी आपने देखिए थे अब ये इस सतीथीम आगे हैं ये तो सरप्रुष यानि काल बर्म के हैं 21 बर्मांट और ये साथ संख वर्मांड हैं साथ संख वर्मांड ये अक्सर पुरुस के या परवर्म को होते हैं अक्सर पुरुस को ये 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 अलक्सिय दिखाई देती है और ये पूरे असंख वर्मांड का कुल मालिक इन पे भी इन पे भी उन सब पर जो मालिक है वो परमक्सर प्रम कवीर देव है ये परमक्सर प्रम है ये सब का स्वामी ये परमक्सर प्रम है ये पूरा पूरा देखें अब ये तीन वगवान समझाओंगे सरपुरस अक्सरपुरस ये इतनी सीमा अक्सरपुरस की ये सरपुरस की और ये परमक्सर प्रुस की, यारि पूर्न प्रवाद, अपने आत्मों यह यह जातिम ग्यान और यह गीता जी का ग्यान, अभी तक यह दंद कता सुना रही है हमारे को, इनको कैख है का नहीं पता, गीता जी के ग्यान का, अब इसमें सफ़ष क्रिया है के पंदर में अध्ध्याए के सोला और सत्रामाद तीन पर्भू सपर्ष लिखे एक सरपुरसि ये 21 बिर्माण दका सौमी है ये काल है जो गीता भोल रहा है शरी किर्श सम्माप्रविस करके और अक्सर पुरसि ये बर्भुर्म है जो साथ संग बर्माण का सौमी है और तीसरा जो परम अक्सरवर्म है उत्तम पुर्शत वन्य परमात्मायति उधारते यह देखेगा शिरीमत भगुत गीता अध्याय नंबर पंद्रा का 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 अध्याय गवाले लोक में दो प्रमात्मा सूपरसिध हैं एक सरपुरुस और एक सरपुरुस अक्सरपुरुस तो तना है, सरपुरुस ये शंशारुपी वरक्स की एक मोटी डार है। आत्मा सब की अमर हैं, यहां देखिएगा, अब देखिएगा देहनमर 15 का, हम सोल मासलों के नहीं के अनुआद के सुनाते हैं, इस संसार में नास्वान और अविनासी भी ये दो परकार के पुरुष हैं, परभु हैं, दो परकार स्वामी हैं, संपुन पराणियों के सरीर तो लोग तर्म आवी से भी बरती अवेश्वर है है उत्तम पुरुष यारि सरेष्ट परमात्मा वास्तविक भगवान तो इन डोनों से इस सरपुरुष और अक्सर पुरुष से भी कोई अन्य है और है पंदर में का सतर्मा सपष्ट कर रहा है और उसको भगवान कहते हैं वो प इस वरे वो अविनासी परमात्मा है अब पुरुष आत्मों ये सफष्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता से अन्य और सुप्रिम पाउर है वो परमक्सर ब्रहन जो है वो तिन्नों लोकों में परवेश करका सबका धान पोशन करता है वो मूल यानि जड़ उल्टा लटके वे संसार रुपी वर्क्स के जो उपर जड़ है वो जड़ मूल रुपी परमात्मा है और वही पूजा के योग है उसी की पूजा करनी चाहिए अब फिर जेखेगा एक पर चीतर को आशानी समझ माएगा ये पूरा संसार रुपी वर्क्स देखो उपर को उर्द्व मूलम जड़ है वो समझो पूरा प्रमात्मा है और नीचे तीन गुर्ण रुपी साखा है इस बाकी के बारे बताया कि इस पूरा रुप से जानकारी मैं नहीं जानता तत्व दर्शी संत बताएंगे और गीता जी देहरमर पंद्रा के स्लोक नमर एक में कहा कि इस सारे भी भागो को इस पूरे संसार रुपी वर्क्स के सभी भाग बता देगा सेवेद्वित वो तत्व दर्शी संत है परमेश्वर कबीर जी स्वेम आकर के 600 वरस पहले हमें बता कर गए थे कबीर अकसर परुष एक पेड़ है निरंदन इस सर परुष को काल निरंदन भी कहते हैं यो काल वाकी डार और तिनो देवा साखा है पातरों सलसा इस परमेश्वर ने 600 वरस पहले ये ग्यान हमें दे रखा था जिस आधार से पुवितर गीता जी भी सम्झ में आ रही है और पुवितर गीता जी ने भी इसको सेकंड कर दिया परमानित कर दिया कि तीन परमात्मा सर परु ये ब्रमा विश्णु महेश से अन्य है गीता ग्यान श्रीकर्शन नहीं दे रहे है श्रीकर्शन में प्रवेश करका है ये ब्रम काल दे रहा है और यही विश्णु रूप धान कर लेता है ये कभी सिव रूप धान कर लेता है कभी ब्रमा रूप धान कर लेता है और जनता भर्मा पढ़ जाते हैं सादक के विश्णु सतोगन विश्णु भगवान ही पूर्ण प्रमात्मा है लेकिन ये होता है काल अब देखिए विश्णु प्राण में एक और परमान देते हैं श्री विश्णु प्राण गीता प्रैस गुर्व कुर्शय परकासित इसके पर्थम मंस अध्य बाएस और ये प्रिश्णु नम्बर देखिए विश्णु प्राण और अठावन वासलोक सफश्ट कर रहा है प्रतमान अध्य है बाएस और शलोक अठावन है बिर्मा विश्णु और सिव बिर्म की पर्धान शक्तिया है उसे ल्यून देवगर है यादि बिर्मा विश्णु सीव से बिर्मा अलग है ये काल है बिर्मा विश्णु महिस का पिता है जैसे गीता जिद्य है नुम आठ के स्लोक नुम highlighting मेरे मेरे ओम नाम के जाब से मिलने वाली गती जो ब्रम लोग है वो इस से प्राफट होगी आपको बता जिया अज़ धैनाबर आठ के गीता जी के मंतर सोड़ा में सबस्ट किया है कि ब्रम लोग प्रियंतविक प्राणी सभी जनम वरतियों में आते हैं पुन्रा वरतियों में गीता ग्यान दाता ने अपनी परमगती को अपनी गती को भी अनूतम कहा है इसलिए गीता जिद्धा जिद्धा नमर 15 के सलोक नमर 1-4-16-17 और जिद्धा नमर 18 के सलोक 62 में गीता ग्यान दाता किसी अन्य परमात्मा की साधना करने को जोर दे रहा है और कहरा कि उसकी साधना करने से ही तरह परमगती होगी पूर्न मोक्स होगा फिर जनम मर्चुग कभी नहीं होगी अब गीता ग्यान डाता आठ में जाय के पर्थम सलोक में अरजुन ने जो परसन किया कि आप जिन साथ में जाय के गीता जी के 29 मंतर में सलोक में कहा है कि उस तत्वर्म को जानकर सारे द्यात्म को जानकर और पूरे कर्म से परिचीत होकर परानी केवल जरा और मर्न से बुढ़ापे और मर्चु से छूटने का परियतन करता है तो आठ में जाय के पर्थम मंतर में अर्दुन ने पूछा किम तत्वर्म उसका उतर गया तीसरे सलोक में गीता ग्यान दाता कि वो परम अक्सर ब्रम है वो जड़ रुपी भगवान है उसी की पूजा करने से कभी दनमर तो नहीं होगा अब गीता जिद्धा जिद्धा नमर आठ के सलोक नमर पांच और साथ में गीता ग्यान दाता कहता है अपनी साधना के मेरी साधना कर मेरी भक्ती कर मुझे ही प्राप्त होगा तो युद भी कर और मेरी सर्ण में रहना है तो मेरा ओम नाम है और मेरी भक्ती कर फिर गीता जी अध्ध है नमबर आठ के सलोक नमबर आठ नो दस में उस प्रमक्सर ब्रम की साधना के विसे बता है कि उसकी साधना करनी है वो प्रमक्सर ब्रम है दिव पुरुष है उसकी साधना करने वाला प्राणी उस प्रमेश्वर के पास चला जाता है और उसका क्या मंत्र है गीता जिद्धाय नंबर 17 के सलोक नंबर 23 में का है ओम, तत, सत, इती निर्देश है बर्मने तिर्विद समरता है बर्मने माने सचिदानंद घन बर्म का तिर्विद माने तीन परकार से सिमन करने का इस ओम, तत, सत, इस तीन मंतर के जाफका निर्देश है निर्देस माने nothing else और कोई मंतर नहीं है अभ यहाँ ओम तो ब्रम का सरपुरुष का, मनतर ही तो understood है, इसने कलियर कर रख है और तत ये अक्सर पुरुष का और सत है ये परमक्सर पुरुष का परमक्सर ब्रहम का तत ये गुप्त है, सांकेती के और सत भी सांकेती के ओम डिक ओपन, सारवजनी के इसलिए गीता ग्यान दाता ने आपसन छोड रखा है चोथे जय के 34 सलोक में कि उस ग्यान को जो चोथे जय के 32 सलोक में बरमने मुखे, सचीधा नंद घन बरम के मुखे जो उचारित ग्यान है तत परमात्मान स्वमा कर बोला हूँ कबीर वानी में जो ग्यान है उस ग्यान को तु तत्व दर्शी संतों के पास जाकर समझ वो तत्व दर्शी संत उस परमातम तत्व का तुझे ग्यान बताएंगे तो ये तीन मंतर के जाप का जो कोड वर्ड है ओम को छोड़ कर तत्व वर्ड है ये कोड़ वर्ण है ये गुप्त संकेतिक सबत है ये दास बताएगा इस दास कहते है एक्किश बर्मांड में आज किसी के पास ये राज नहीं है परमाश्वर कबीर देव ने पूर्ण परमेश्वर ने परमक्सर बर्म ने इस दास को ये ग्यान दिया हुआ है और ये मंतर द साधना करने से पूर्ण मोक्स होगा और फिर जनम मर्तु कभी नहीं होगी उसका तीन मंतर के जाप का नर्देश है उसको पाने का उसकी प्राप्ती का मंतर है ये यानि इस साधना से वो मिलेगा ओम बर्म का जाप है और तत ये सांकेति के ये अक्सर पुरुस यानि अक्सर ब्रहम का और सती भी सांकेती के परमक्सर ब्रहम का उस परमक्सर पुरुष का है इन तीनों का अलग तीन परकार से इनकी साधना होती है तिर्विद समरता है तीन परकार से इसका सिमन होता है गीता अध्धाय नुबर पंदरा के सलोप नुबर एक से चार में का है कि उस ब्रवर्मनों की रचना की है और मैं भी उसी की सरन हूँ उसी की पूजा करनी चाहिए अब गीता ग्यान दाता चोथे दैके पांच में स्लोक में और नॉमे में दूसरे दैके बार में स्लोक में कहता कि मेरे भी जनम मरती है और तेरे भी होते है इसलिए गीता जी अध्धाय नंबर है 18 के स्लोक नंबर 62 में काया कर तुम तु सर्वय वाव से उस परमिस्वर की सर्ण में जा उसकी करपा से हितु परम शानती और सास्वतं सथानम सनातन परम धाम को उस रित धाम को पराप्त होगा जाजाने के बाद फिर लोट के संसार में कभी नहीं आते वो पूरन मोक्स पराप्त हो जाता है अब गीता जाय नंबर 8 के स्लोक नंबर 13 में गीता ग्यान दाता कहता ओम इती एककसरम बिरहम विभारन मा मनुसमर ये परियाती तजन देहम सैयाती परमाम गतिम मुझ बरम का एक ओम मंतर है नफिंग एलस और जो इसका सिमन करता हुआ श्री छोड़ कर जाता है तो ओम से मिलने वाली जो रहा है था उस परम गतिम को पराप्त होता है फिर आठ में जाय के पांच और साथ में तो अपनी पूजा के लिए बता है पूजा कर ओम नाव का जाब कर एक मुझे पराप्त होगा गिता जी अद्य हाई नबर आठ के समर अ आठ नो दसमे उस परम-अकसर परम के भी से मिलता है कि उसकी पूजा करेगा तो उस ही को पराप्त होगा उसका मंतर क्या है? सतर में जाएगे 23 में स्लोक में का सचीदानंद घंबर्म के पाने का उसके सतलोक मजाने का अमर पद प्राप्ट करने का मंतर ओम तत सत इस तीन मंतर के जाप का निर्देश है नथी गर्स और ओम सीधा ही बर्म का है इसका सर पुरुस भी कहते है और तत ये अकसर पुरुस का है और सत ये परम अकसर पुरुस का है तो ओम सीधा ही है तत और सत ये सांकेतिक है उसके लिए गीता जयाहनँबर चायर के स्लोक नुमर चौंटीस में कहा के अर्दुण तो उस ततवगयान को जो अध्याय नुब चायर के स्लोग नुमर 32 में कहा कि हो सचीदानंद घंबरम की वानी में विस्तार से कहा गया वो तत्व ग्यान उस तत्व ग्यान को तो तत्व दर्शी संतों के पास जाकर समझ इसे सिद्या कि गीता ग्यान दाता भी इनकम्प्लीट ग्यान रखता है उस प्रमक्सरप्रम के पाने की विधी उसके पास नहीं है उसके लिए उप्सन छोड़ जाके तुत्व दर्शी संतों की खोज कर और वो ग्यान देंगे वी नमर होकर उनसे वो ग्यान पूछे उसका पहचान बता जी गीता जी दाय नंबर 15 के सलोक नंबर 1 में जो इस कुल्ट अस्तत्परम की सर्णमज़ा प्रमक्सरप्रम की सर्णमज़ा जिसकी करपा सी तु प्रं स्थानती को और सनातन प्रमधाम को परपत होगा जो कभी नासमानी आता जहां जाने के बाद फिर लोट कर नहांते वहाँ जाने के लिए आपने क्या करना होगा गीता जी अज्धाय नमर 18 के सलोक नमर 66 में कहा कि कहा इस गीता ग्यान दाता ब्रम्ने के अगर उस परमात्मा की सरनम जाना है ना तो मेरे सतर के जितनी भी दार्मी पुजाए हैं सर्वाधर्मान परितज माम मेरे सतर के ओम नम के जाप की जो कमाई है वो मुझे छोड़ दे हम पहले क्या करते थे ओम नम के जाप की कमाई ब्रम्लोक में जाकर समाप्त कराते थे फिर यहीं जनम मरत्यू में रहते थे क्योंकि ओम ब्रम का जाप है और ब्रहम की जाब से जनमम्रद्यू कभी नस्त नहीं होती है यूँ विनासवान है कि इसकी भी मर्द्यू होती है और सादर की भी मर्द्यू होती है तो अब हम इसकी ब्रहम्रोग इसका परतिफल नहीं लेंगे ओम नाम का अब यह कEHTा तुने वहाँ जाना उस ब मातमा उसकी सरन में जा तब मैं तुझे सब पापों से मुख्ट कर तुझा क्योंकि हम पापों क्या दार पर आगा देक हुट ते सूर्बन रहे हैं जब हम इसका कोई लेना देना मारा इनका रहेगा नहीं तो यह हमारे पमांगे क्या अब यहाँ सभी अनुआद करता उने ब इंदी कोस वामन शिवराम आपते दौरा इसका संग्रह किया गया है और ये हैं मोती लाल बनाशी दास पबली सर्ज प्राइवेट लिम्टिड दिल्ली से परकासित है इसके नो सो त्रेनमा प्रिश्ट पर वर्ज माने जाना चलना परगती करना बेदा होना ये सारा है वर्ज माने जाना आना नहीं होता गो माने जाना है तो उसका अर्थ आना हो ही नहीं सकता एक सिधी सी बात है इंगलेस वर्ड है गो उसका अर्थ आता जाना उसका अर्थ कम नहीं हो सकता अगर कोई कम करता है तो उसने कोई ग्यान नहीं वर्ज माने जाना है तो उसका आना जिसने किया है उनको कती ग्यान नहीं, उन्हें अनर्थ कर दिया, अब देखिएगा, शिरीमद भगवत गीता के अन्वाद करताओं की कलावाजी, ये देखिए, जैद्याल गोइंद का, गीता प्रैस कोरुपूर से प्रकासित है, ये अठार मा अध्य है, शिरीमद भगवत इसमें वरद सब्द सपस्ट है, सर्वय धर्मान परितज माम एकम सरनम वर्ज, एहम तवा सर्वय पापेभ्या मुक्षामी मासुच, क्या अर्थ किया है इन्होंने, संपूरन धर्मों को, अर्था संपूर्ण कर्ट्व कर्मों को, मुझ मचा करतू केवल एक, मुझ सर्वय सक्तिमान सर्वाधार परमेश्वर की सरनम आजा, वर्ज माने आजा, रहुआ, यह अपने देख लिया, गीता प्रैस गोर्वपुर्शे परकासित में, अब परमात्मा कबीर परमेश्वर कहा करते हैं, पाखंडी की पूजा जगम संतन कहें लबाडे, कबीर परमेश्वर को तो कहते हैं, यह तब अनपड़ था, कि अनपड़ आया को नी, पंड़ता दो रहा है, इस पंड़ता न काट रहा है की टाट, यह कर दिया गेरे, नास कर रहा है, अनरत कर दिये, और परमेश्वर उन यह बता रहा है कि सारी कानी कती यथारत रूप दे रहा है, मालिक ने कबीर वाणी में सचीदा नंद घन बरम की वाणी में, यह यथारत ग्यानते रहा है, निरंजन दन तेरा दरबार, निरंजन दन तेरा दरबार, जहां पर तनिक ना न्याय विचार, कहे कबीर सुनो भई सादो या सब उलटा व्योहार कहे कबीर सुनो भई सादो या सब उलटा व्योहार साचों को तो ये जुठा बताओं इन जुठों का एतबार निरंजन दन तेरा दर बार निरंजन धन तेरा दरबार जहां पर तन्यक नान्याए विचार पुनात्मों आप देख रहे हो अब कबीर परमेश्वर कहते हैं कबीर ये माया अठ पटी सबकट आण अडी और किस-किस न समझाओं या कुवा बांग पडी इस एक कुए का पाणी पीरे सारा बांग वाली अरूसी तरह चल रहे हैं वरजमाने नो का आजा वरजमाने जाना होता है गोमीन जाना है उसका कम अर्च कैसे कर दिया आज तक आख नहीं कुछी प्लग प्च्पन सो वरस होगे इस गीता जी को लिखे हुए आज तक ये कैख है नहीं समने सके इस गीता जी में क्या लिखा है इसमें तीन परमातमा स्पष्ट हैं और जो परमक्सर परम है उसी की पूजा से पूर्ड मुक्स होगा वो तीन मंतर का जाप है ओम तत सत सिधा नहीं है ओम तो डारेक्ट है तत और सत संके ती कहीं ये दास बतावगा इस दास के तरित किसी के पास ये मंतर नहीं है और मुक्स होई ही नहीं सकता इस मंतर के बताए बेना और दास ही अधिकारी है इस परिश्व को यह अधिकारी वर्त मानमा है भी नहीं बोलो सत्गुर्देव कीजए आप जी ने अधात्मी ग्यान तर्चा सुनी पुनात्माओ आपका सोब आगे है कि आपको ये ग्यान सुनने को मिल गया ये खजाना खोल दिया वगवार ने इस काल ने सब की आँखें बंद कर रखी है और पर्मिश्वर कहा करते थे मुट्टी मुक्तादर सत्ना ही ये जग है सब अंदरे दिखत के तो नैन चिसम उनका फिर्या मुट्या बंदरे ये संस्कृत बोल का विद्वान दिखाई देते थे इनको अधात्मीक मुट्या बंद था ये अध्यात्मिक ग्यान ने तरहीन थे इनको सत्मारग का ग्यान नहीं था वो सत्मारग आज आपको प्रापत है इसका लाब उठाओ बोलो सत्गुर्देव